थ्री फ्लोर का एक बिल्डिंग बनानी है तो क्या होगा थ्री फ्लोर की बिल्डिंग बनाने के लिए सबसे पहले जिसका वो प्लोट है वो अपने requirement पहले सोच लेगा अपने mind में कि भई मेरी family इतनी बढ़ी है तो मुझे यहां पर कम से कम तीन रूम चाहिए रूम 1 रूम 2 रूम 3 और मुझे एक kitchen चाहिए यहां पर kitchen हो गई और यह होल हो गया आपका यहां पर स्टेर हो गई कि एक है ना जिसके प्लॉट है जो अपना प्लॉट बनवाना चाहता है थ्री फ्लॉवर की building उसकी एक requirement होगे माइंड सेट होगे मेरे को थोड़ा सा यह requirement है ठीक है तो किसके पास जाएगा वह जाएगा आर्किटेक्चर के पास सिविल इंजिनियर के पास नहीं जाएगा वह जाएगा आर्किटेक्चर के पास ठीक है अपनी requirement बता देगा कि मेरे अप लोट इतने बाई इतने का है X by Y का है मेरा प्लोट अब मेरे को यह यह requirement है तीन room, hall, kitchen और stairs चाहिए, तीन floor की building इतना मेरा budget है, आप मेरा plan बना दीजिए architecture एक plan बनाएगा और अच्छे architecture पे जाओगे अच्छे पैसे दोगे तो 3D भी बना के दिखा देगा कि आपका घर ऐसा दिखेगा यह दिखेगा बोला उसने कि आपका घर देखने में ऐसा होगा आपने अप्रूफ कर दिया, आपने पैसे दे दिये, इसको इसने map बना दिया आप चाहते हो कि यह बनवा भी यही दे ना, तो यह कियाएगा, यह दो चीज़ों, दो लोगो को हायर करेगा, एक तो contractor जिसके पास material होगा और एक किसको एक civil engineer को civil engineer क्या करेगा, civil engineer के पास इस plot का map है, जो architecture ने आपकी requirement के हसाब से बना हूँ है यह रूम वन, यह रूम टू, यह रूम टू, यह रूम ट्री एक चैन जैसा यह बनाए वन्हें देशर लाइन टाइप्स का होगा, ठीक है यह मैप वो civil engineer को दे देगा, अब civil engineer का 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 क्या होता है, आर्केटेक्चर का का काम था, कि हमारा structure देखने में कैसा आए यह बाइब करनेक्ट की आवाज आ रही है, सरा आपकी बॉइस वी सर बीच वीजम नो कट हो रही है, एक सेकें अगे नेटर्वर्क इश्यू है आपका यहार नेटर्वर्क यहां सब चीज़े तो सही चल रही है पता है नेटर्वर्क इश्यू कैसे हो रहा है चलो ठीक है थो तो क्या हुआ कि हम आरजो स्यर है इसको एक मैप मिला जिसमें केवल यह शो किया हुआ है प्लोट का साइज करूं का साइज कर यह किछन का स्टेर स्टेर उती हैं स्लैब होती है ठीक वाल होती है म्सिए सारे से यह सुपनेंट हो ierte के है कुछ साइज तो होगा न क्योंकि सिर्भाइस है पर ओकि सीजक नीग्ताया इसका बीम कोलम स्लैप का उसने बताया रूम का साइथ उसने बिच्चन का size, hole का size, उसने ये नहीं बताया, कि जो wall है, उसके thickness क्या होगी, जो beam है उसके thickness क्या होगी, column जै, उनका size क्या होगा, ठीक है? तो ये size को निकालेगा, ये a case civil engineer निकालेगा, size कि इसक्षज पर डेपन करता है, कि कितना load आहा है, तो यह कैसे डिजाइन करेगा वो कि उसको पहले टेकनिकल नौलीज होनी चीए जो हमारे गाइड लाइन इस आइस आइस और फाइफ सिक्स आइस एवन एट नाइन त्री आइस एट हमारे आइस इस लिए वो सिविल इंजीनियर है वह उन सब की हैल्प से क्या करेगा सबसे पहला स्टैप वह एक 3D स्टक्चर बनाएगा ठीक है जैसे लाइन दार आपको आर्किटेक्टर ने दिया इसे लाइन के हिसाब से वह एक 3D स्टक्चर बना देगा ठीक है किसमें किसी एक इस्का पॉस्ट इसे क्या किया उसका 3D स्टक्चर बना दिया उस बिल्डिक को जैसे देखने में लाग 5 एड्गिन के वाल उसमें कॉम्पोनेंट ओंगे आर्केटेक्टेशर्चर जो दिखाता है क्लाइन को वह दिखाता है ओल का कलर डेखने में है यह सिगलास नहां लग आयस कोड की गाइडलाइन को यूज के और जो क्लाइंट की रिक्वार्मेंट के ओपर लोड लगाएगा लोड लगाने के बाद उसको एनलाइज करेगा एनलाइज करने के बाद की हेल्प से डिजाइन करेगा कि हर बीम का कॉलम का स्लैप का साइज क्या होगा उसमें रिन्फ तो अलग केस हो गया ऐल्मॉनियम स्ट्रक्चर वह अलग हो गया वोल्ट स्ट्रक्चर है वह अलग केस हो गया आवाज कट रही है थोड़ी बहुत कोई बात नहीं लेकिन अगर ज्यादा बड़ा इश्यू हो कि स्लाइड कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मेरी बिल्कुली आवाज बंद हो गई तो तुरंट मेरे को मैसेज़ा कॉल करके बता देना ठीक है यह तो एक बेसिक सा आइडिया था कि हमें सॉफ्टर की हैल्प क्यों जरूत पड़ी कहां पे के सिस्से में डिजाइन और एनलेसिस करने के लिए अब बात आती है कि डिजाइन क्या है और एनलेसिस क्या है ठीक है तो दो चीज़ा आ गई है डिजाइन और एनलेसिस तो आप क्या करते हो, आप reaction को find करते हो, आप bending moment find करते हो, आप shear force find करते हो, तो यह क्या है, आपने load की help से, और structure की length given है, इसकी help से, आपने analysis करके, internal force generate हो रहे है, external load की वज़े से, उनको calculate किया है, इसी को कहते है, analysis करना, external force की वज़े से, आपके structure में, जो internal force generate हो रहे हैं, stresses generate हो रही है, reaction generator हो रही है, करते हैं, तो जो stat pro software है, या कोई और software है, वो यह सारे काम कर लेता है, कितना भी load लगा दो के, किसी भी direction में, वो bending moment, shear force, deflection, reaction, stresses, सारी automatic calculate कर लेता है, design का क्या मतलब है, कि जो आपके इस beam में bending moment आया, इस bending moment को resist करने के लिए, इस beam का size क्या होगा, इस के अंदर reinforcement कितना डलेगा, उसको बोलते हैं, design का, ठीक है, तो ये दो चीजे हैं आपके पाद, design versus analysis, तो ये दोनों काम करता है, आपका software, अब बात करते हैं, software की, market में कौन कौन सा software available है, हम कौन सा software सीखेंगे, software का scope क्या है, क्या job के लिए सीखना चाहिए, job मिलेगी और salary क्या होती है, ये सारी चीज डिसकस करते हैं, सबसे पहला market में design अगर ऐसा है, जो in by interest नहीं गया है, और civil source के जो software होते हैं, उनको design करने के लिए civil engineer की help हो चाहिए होती है, कोई भी काम manually अब नहीं होता है, अगर एक RCC का beam design करोगे, simple RCC का beam, तो उसमें भी आदा गंटा लग जाएगा अगर आप बहुत expert हो, सारी detailing देने में, बहुत expert को लगे जादा गंटा उससे भी जादा लग सकता है, और एक building में कभी कभी हजार दो हजार पांच हजार भी इम और column भी होते हैं, तो हम क्या करते हैं, fast calculation के लिए software की help लेते हैं, अब market में कौन कौन से software available हैं, जैसे कि आपको पता होगा, civil engineer की बहुत सारी ब्राइबराण चीज़ें, उन में से structure engineer की बात हो रही हैं, पर उसके लिए software available है, ठीक है, उसकी में बात कर रहा है, तो software है, ETAB और STAD PRO, यह दोनों software market में सबसे ज्यादा famous है, structure को design और analysis करने के लिए, ठीक है, तो जब यह दोनों famous हैं, इन दोनों के अपर job लगनी है, तो मैं और सारे software की बात ही नहीं करता, ANSYS है, ABACAS है, REVIT structure भी है, इन से भी आप design कर सकते हैं, और भी market में, लेकिर इन ही पर सारा काम हो रहा है, तो हम किसी और की बात ही नहीं करते हैं, ETAB क्या है, बुर्च खलीफा का नाम सुनाएं, कोई जड़ा confirm करें, बुर्च खलीफा का नाम सुनाएं, Yes, Sir, Yes, Sir, हमें building, non-building structure, दोनों design होते हैं, non-building structure कौन से होते हैं, tower, transmission tower देखा है, अपने जो cable जारी होती है, electricity, इस तरह का tower होता है, trust का बना होता है, cable जारी होती है, connect होके transmission tower को होते हैं, ऐसे tower, factory, non-building structure, यह सब भी stat pro में design हो जाते हैं, तो यह बहुत पड़ा difference है, थीक है, दूसरा difference यह है, क्योंकि tall building होती है, tall building में dynamic force ज्यादा लगता है, dynamic force wind load और earthquake load की वजह से, तो tall building में अगर dynamic force ज्यादा है, तो यह जो हमारा e-tab है, इसका जो honor है, वो एक earthquake engineer है, थीक है, वो American-Pakistan है, तो जब tall building पर dynamic force लगते हैं, तो dynamic force ज्यादा अच्छे, एक second के लुग जाती है, थोड़ा सा connection error आ रहा है, जो लग रहा है। थीक है, तो tall building में dynamic force को ज्यादा लगते हैं, तो dynamic force में बहुत advanced analysis होते हैं, तो जो e-tab है, वो थोड़ा सा result ज्यादा precise देता है, dynamic analysis के लिए, इसका e-tab tall building design करने के लिए ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है, तो tall building का ज्यादा यूज design करने के लिए ज्यादा यूज होता है, इ-tab का और e-tab में केवल simple building design होती है और कुछ नहीं होता, तो इंडिया में tall building का scope अब धीर धीर भर रहा है, अब tall structure बढ़ने स्टार्ट हो गए है, जो इससे भी ज्यादा ज्यादा है ना 30 floor के 40 floor के इस टाइप की structure जो है 500 floor के इस टाइप की structure, e-tab में result better आता है, इसलिए वहाँ पे e-tab का scope है, लेकिन आजकल की जो company आए उनको ऐसा बंदा चीए जिसे दोनों आते हो, ठीक है, e-tab भी आता हो, stat भी आता हो, क्योंकि उनके पास project ऐसा नहीं है, उनके पास कैसा भी project आ सकता है, 70% तो 60-70% तो stat पे काम होता है, 30-40% e-tab पे होता है, तो वह अलग से बंदा तो रखेंगे नहीं, तो उनको ऐसा बंदा चीए, जो दोनों software आते हो, लेकिन आप सुरुआत स्टैट से कर सकते हो, क्योंकि ज्यादा तर जो stat की ही depend है हमारे इंडिया में, ठीक है यह तो हो गया दोनों में difference, आप बात करते हैं कि job का क्या scope है, तो जितने भी आप construction देख रहे हो, उन सब construction के लिए structure designer चाहिए होता है, ठीक है, कंसल्टैंसी होती है, जो architecture से contact भी होता है, खुद की अपनी बड़ी बड़ी कंसल्टैंसी होती है, जैसे L&T की भी यह कंसल्टैंसी है, और बहुत सारी नोइडा में हैं, क्या कहते हैं, दिल्ली में आपका नहरो प्लेश में बहुत सारी कंसल्टैंसी है, तो कंसल्टैंसी में जो structure designer होता है, उसकी जो salary होती है, वो experience based होती है, तो इसमें salary की तो limit नहीं है, और इसमें सबसे बड़ा फाइदा यह है, कि अगर आप एक बार इसमें घुस गए, designing में, और आपने तीन-चार साल काम कर लिए, और आपको पता चले गए, आपको knowledge हो गई, तो आप अपना काम भी खोल सकते हैं, और अपने काम में तो बहुत आपको कोई building design करनी आती है, आपके पास कोई client आया, 10 floor की building design करनी है आपको, तो आपको कुछ करना थोड़ी ना है, आपको कुछ invest थोड़ी ना करना है, तो जो भी आप perfect square मांगोंगे, कितना भी मांग लो, कम मांग लो, ज्यादा मांग लो, और company से कम मांग लो starting में, तो आ फ्रेशर, BTEC, और software की अच्छी knowledge और technical knowledge है, तो इसकी starting कम से होती है, लेकिन इसकी range बहुत बढ़ जाती है, starting जो होती है, 15,000 से होती है, क्योंकि इसमें experience की ज्यादा demand होती है, ठीक है, अगर ऐसे fresher आप लगते हो, आपको software आते हैं, तो 15k से एक अच्छी सुरुवात मानें अगर 15k आपको मिल जाता है, पर मन्त, ठीक है, और जो मैंने जो देखा है, कि जिन लोगों को मैं जानता हूँ, उनकी 2.5 lakh भी देखी है, मैंने, as a structured engineer per month, इंडिया में, और भार तो बहुत ही ज्यादा scope है, इसका, लेकिन आपको software से ज्यादा technical knowledge की ज्यादा knowledge हो, software तो आने आप से technical knowledge पुछी जाती है, software जो काम करता है, वो ठीक कर रहा है और नहीं कर रहा है, कैसे पता चलेगा, अगर मैं, इस software पे एक beam बनाओ, ये beam, और इस beam पे point load लग रहा है, P, ठीक है, और मैं उसका bending में diagram अगर मैं software में देखू है, ऐसे आ रहा है, तो आप इसको correct मान लोग पे नहीं, क्योंकि आपको technical knowledge आपको पता होगे, कि जब point load है, यूडियल नहीं है, तो bending moment जो होगा, straight line होगा, तो आपको technical knowledge है, तभी आप ये पता कर पाऊगे ना, कि software काम सही कर रहा है, नहीं कर रहा, तो technical knowledge में क्या, आपको structure engineering आने चाहिए, structure आने चाहिए, RCC आने चाहि ये, तो ये knowledge plus software की knowledge तब आप start कर सकते हो, as a structure engineer, अब तुम लगा लो कि अगर आप, कोई भी structure engineer, तीन सार, तीन से पांस साल के बाद, जौब नहीं करता है, वो अपना काम ही खोलता है, आप बहुत लाखों करोड़ों को कमाता है, ठीक है, कोई भी नहीं देखा, मैंने आज तक, जो है न, पांस साल के बाद भी as a structure engineer काम कर रहा है, उसका अपना ही consultancy होती है, वो अपनी ही consultancy में काम कर रहा होता है, ठीक है, क्योंकि जब उसे आता है, सब कुछ तो क्यों salary पर काम करें, है न, ये मेरा experience बता रहा है, बस मेरा, जो मैंने देखा अभी तक, वो मैं बत बता रहा हूँ आपको, ठीक है, तो ये software है, stat pro, e-tab, e-tab की भी हम class start करवा देंगे, इसके बाद पहले stat सीख लो, ठीक है, तो stat pro में structure को analysis करना है, design करना है, जिसने भी structure analysis पढ़ा है, second year में engineering mechanics पढ़ी है, उनमें जो beam column आपने पढ़े हैं, force लगा के, reaction निकालना, banding measurements, shear force वो सारे काम इस software में हो जाएंगे, साथ में वो design भी कर देगा, क्योंकि हम इस training के दोरान technical knowledge भी use करेंगे, ऐसा नहीं है कि software के वल टूल सिखाए जाएंगे, थोड़ी थोड़ी technical knowledge भी सिखाए जाएगी, ज्यादा नहीं थोड़ी थोड़ी, जिससे जो second year में है, उनको भी पतल सके, जो structure नहीं पढ़ा है, और जो जिन्होंने पढ़के भूल गए, उनको भी थोड़ी सा यादा सके, तो technical knowledge प्लस software ये चलेगा, ये first class थी introduction और प्लस software कैसे install करना है, ये recorded video भी मिल जाएए आपको, कल second class होगी, उसके बाद मंडे, तूजडे, मैंडेस जे, के वाद 13 दिन होगी हफते में, ठीक है, तो अब हम इस introduction को यहीं पर finish करते हैं, और हम बात करते हैं, अब software installation की, जो मैंने आपको भेजा है, ये भेजा है, मैंने आपको, हो सकता है, बहुत सारे को दिक्कत आई, अभी software download करने में, install करने में, कोई बात नहीं कर लेना भी, ठीक है, आ ये जो रार फाइल दिखाई दे रही है, आपको ये भेजी है, ठीक है, तो मैं इसी को जड़ा, एक्स्ट्रेक्ट करता हूँ, विन रार आपके, पीसी में होना चाहिए, विन रार फ्री वेर सॉफ्टेर है, ये डाउनलोड कर लेना गूगल से, तभी आपको फाइल इस कल मेट है, ये फोल्डर मत देखी, मैंने कि अवल आपको ये वाली फाइल भेजी है, ये वाली, ठीक है, तो इस तरह का फोल्डर इस कलर में इस लिए दिखाई देगा, अगर आपके पास सॉफ्टेर कॉंसर स्टोल होगा, विन रार, दो से तीन एम बी का है, ये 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 इस एक्स्ट्रक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट इसे इक उपर हो गया है, यह फोल्डर। यह वाला folder, जैसी आप आपके अपन करते हैं। कि यहां पे stat pro kye है और stat pro है। खीक होई यह वाला folder आएगा आपके पास. दो key दीवी है। कि कभी कोई की काम करती है , कभी काम क्लिक करना है आपको तो एक कंटीन्यू के लिए पूछ रहा है एक्स्ट्रेक्ट हो रहा है फिर उसके पास आपके पास यह एक आ जाएगा एक विंडो अपन हो जाएगी इसमें बहुत सारे सबसे पहले क्या है विंडो स्टोलर विंडो डॉट नेट यह जो दो है ना फर्स्ट वाले एट पॉइंट मेंसे जो फर्स टू पॉइंट है यह विंडोस के ही अपडेट है अगर आपकी विंडो में यह नहीं है तो वह इंटरनेट मागे का डाउनलोड करके फिरंडिस टॉल होने के लिए ओर इंटरनेट नहीं हो गाऊ तो अरुरा जाएगा और आपकी विंडोत अगर अपडेटिट है तो यह automatic install हो जाएंगे ठीक है तो मेरे में तो updated है देखो क्या होता है मैं क्लिक करता हूं तो देखो क्लिक करते के साथ ही third point install हो रहा है stat pro क्योंकि तो पहले तीन point पहले से already install है मेरे में आपके में क्योंकि पहली बार stat होगा तो आपका second point से third point से start होगा और अगर आपके में first two point नहीं है तो इंटरनेट मांगेगा और इंटरनेट से download करें के install करने के बाद फिर ओ third point पाएगा तो मेरा fourth point पा गिया है मैंने next किया कि यहां पे accept किया इसको agreement को next यहां कहां drive पे save करना है c में ही रहन देना जो default आ रहा है कि देखो यहां पर आपको यह दिहान रखना है कि यह जो की है यहां पर की मेरे में automatic आ रही क्योंकि मेरे में stat pro मैंने इंस्टॉल किया हुआ था पहले से फिर अनिस्टॉल किया है आपको दिखाने के लिए इस लिए कि डिफॉल्ट की आ रही है ठीक है आप उपर जो आ रहा है email id एक address आ रहा है selectserver.bantley.com क्योंकि यह जो software stat pro bentley वालों का है तो server name में हमको यह डालना है और की आपको डाल देना है जो notpad में साथ में यह वाली की जिसमें इए और बी लास्ट में है ठीक है जब यह आप recorded वीडियो आप दुबारा से देखोगे न तो यह मैं hide कर दूँगा की हाइड इसलिए कर दूँगा क्योंकि यह केवल college के students के लिए है कोई college से outside का student इसको जब वीडियो को देखेगा क्योंकि YouTube पे होगी तो वह है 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 यह सब की वगारा जो लिखी हुई है मैं clear दिखाईन दे रही है हाँ तो आपको notepad में दिया हुआ है साथ में उस फाइल के आप महां से देख लोगे ठीक है ठीक है लेकिन आपको यह select server यह नाम जो है न सर्वर का नाम इसको मैं जूम करने कौसिस करता हूं रुखो अब दिखाई दे रहा है कि लिए बताओ कोई कि यह सर दिख रहा है तो इसमें जो सर्वर का नाम है न यह आप स्क्रीन सोट ले लो अगर आप ले सकते हो तो जो लोग मोबाईल से ही विडियो को देख रहे हो तो स्क्रीन सोट लेना जानते होँं जो ।ूंपीर से इस लेक् show को देख रहे हैं तो कंपीर में वी स्क्रीन सोट लिया जा फेर में जो डाउनलोड करना है लिंक दिया है मैंने गुग स्टैट प्रोग ट्रेनिंग के वर्टसप ग्रूप पे साथ मैं आपको यह स्लेक्ट सर्वर डॉट बेंटली डॉट कॉम यह डालना है ठीक है इसके बाद मैं नेक्स्ट करता हूँ यहां पे आपको यही रहन देना है यह यूजर नेम आटमाटिक ले लेगा जो मेरे पीसी का यूजर नेम है और यह सब सेंटिक आटमाटिक यही रहने देनी है नेक्स्ट यहां पे आपको यह इपोटेंट है आपको यहां पे स्लेट करना है मैट्रिक इंपेरियर इंग्लिस यूनिट सिस्टम में क्या है आपका स्टेट प्रो की सारी यूनिट फीट और किलो पाउंड में होगी जबकि हमें किसमें चाहिए हमें चाहिए न्यूटन और मीटर में तो हम डिफोल्ट जो हमें इसे बात में भी कर सकते हैं अगर गलती से नहीं हुआ है तो बात में भी चेंज कर सकते हैं पर अभी कर दोके ज्यादा सही रहेगा मैट्रिक Next Install कि आप पर मिशन मांग रहा है पुछ मैंने जियस कर दिया है इस पर इसमें जो आप देख रहे हो ना एट पॉइंट असमें केवल फॉर्थ पॉइंट इस्टॉल चाहिए है मैं और कोई सा पॉइंट नी चाहिए इन्स्टॉल और सारे तम सो सीखी नहीं रहे हैं और अधर उनमें से जो एक स्ट्रक्चर डिजाइनिंग का है वह स्टैट प्रो एक एरर आएगा आपका ये वाला तो इस एरर को देखके आप घबराना मत बस ओके कर देना और ये फिनिश हो गया है और भी सॉफ्टर इंस्टॉल हो रहे हैं उनको होने देना लेकिन मेरे डेक्स्टॉप पर अगर आप जाओगे तो आइकन आ चुका है और software other हो रहे हैं install उनको होने दो लेकिन आप मेरे desktop पर अगर देखोगे तो icon आ चुका है stat pro का icon यह है यह वाला stat pro V8i तो यह क्या है यह जो blue color का आपको दिखाएगा है नहीं eye section है steel structure का और जो red color का arrow है bending moment है और जो ओपर से arrow आ रहे है लोड है तो यह icon है stat pro का stat का मतलब structure analysis and design pro मतलब professionally use होता है यह version 8i internationally ठीक है यह icon आपका आगया है तो इसको मैं double click करूंगा इस icon पर stat pro पर मैं अभी next next नहीं कर रहा हूं यह और soft install हो रहे हैं मैं बस cc को चला के दिखा रहा हूं double click किया मैंने stat pro के icon पर आपको देखना है कि यहाँ पर यह देख रहे हो ना आप यहाँ पर Indian design code इसको zoom कर लेता हूं मैं यह stat pro open हो चुका है यहाँ पर बहुत सारी countries के नाम है क्योंकि हर country का अपना एक code होता है building design code is code आपने सुना भी होगा तो हमें Indian के code के according अगर building design करना है तो Indian code select करना है और जैसी मेरा यहाँ पर Indian code select है वहाँ पर green color का tick आ रहा है green color का मतलब है यह हमारा activate है stat pro अगर red color का आ रहा है तो इसका मतलब वह आपका software activate नहीं है फिर उसमें आप मुझको बताना फिर हम देखेंगे क्या करना है green tick आना चाहिए अगर red आ रहा है तो एक बार इसको हटा के एक बार दुबारा लगा के आप ऐसे इसको देख लेना यह green आना चाहिए ठीक है तो यह है आपका stat pro का interface आगे इसको next class में बताया जाएगा सबसे पहले सब का यहां तक install हो सा है क्योंकि install होने के बाद पर डे की class को आपको revision करना है एक बार बना software आप बोल जाओगे सीख कर भी ठीक है क्योंकि आपको certificate तो मिलनी रहा है तो आपके पर कोई proof तो है नहीं है कि हमने सीखा है हाँ बताओ रेडार है वो रेडार है आपका इसी setup से आपने यूज किया है पर की जो है यही वाला डाला था जो इसमें आ रहा था आज से यही डाले तो यहां पर जाना है license यह दिखाई दे रहा है आपको यहां पर आ रहा है license management इस पर क्लिक करना है तो एक window open हो जाएगी और उसमें एक error आएगा उस error को कर दो और आपको जाना है यहां पर टूल में तूल में आ रहा है product activation wizard यहां पर क्लिक करोगा तो यह window आ जाएगी इसमें पहला select करना है और next करना है और यहां पर देखो की डला हुआ है और क्या डला हुआ है Bentley server select server.bantley.com और की डला हुआ है यहां पर next करोगे और internet यहां पर होना चाहिए थोड़े देर के लिए है ठीक है तो select server spelling देख ले ना स्मॉल मोना चाहिए select server.bantley.com उसके बाद की उसके बाद next और थोड़े देर के लिए internet होना चाहिए इंटरनेट से यह चेक करता है एक बात मैं इसको next करता हूँ दूसरी डाला है ना आप तो आँ दूसरी डाल के देखो यहां एंडिया आएगा यहां मैं कुछ नहीं करता हूँ और finish कर देता हूँ बस इतना करना एक्टिवेट हो जाएगा यह एक्टिवेट हो जाएगा मैंने और सभी software जोन श्टॉल और देनको कैंसल कर दिया था है क्रोस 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 आ गया है क्योंकि मेरे केवल स्टैट प्रोच है यह यह